हेलो फ्यूचर दॉक्टर्स, वेलकूम टू दिपेनिजम, आज हम लोग डिसकस करने वाले कुछ इंट्रेस्टिंग से अनिमल्स के बारे में जो बिना फेडिलाइजेशन के, मतलब बिना फ्यूजन आफ गैमेट्स के नए ओर्गैनिजम का डिवलपमेंट कर लेते और ऐसे कुछ ओगैनिसम्स हैं जैसे के लसाटा, लसाटा लिजर्ड में दर इस ओनली फीमेल स्पीशीज, मेल पॉपलेशन आर टोटली अप्सेंट, जहां पे फीमेल लिजर्ड लेस दी एग्स, एग्स देहांच और देवलप इंटो फीमेल लिजर्ड ओनली, तो लसाटा म में ये पार्फनोजनेस का अचेप했는데 अब्सक्त की या यह आजीज़न आ या और यह लिजर्ड माहिं उप्साय थीमेल इसे किये लिजर्ड खिया है। घर्डidents इसे किसी कता मितने अदर लिजर्ड डिए ज़यमेल सुश इगार्फर मितनुँ और सalay नीजर्सивать भार्फनेशि कुछ अनिमल्स में हम लोग आल्टिफिचली पार्थेनोजनेसिस इंदूस भी कर सकते हैं और एग्जाम्पल इस सी अर्चिन्स जब ये सी अर्चिन्स के एग्स को वी ट्रीट विट इधर सॉल्ट सॉलूशन और वी ट्रीट विट सर्टन ऑगानिक असेट्स और वी अपलाई सथ अलेक्न अल्टिल शॉक्स और वी पूच विट विट अलस्ट विप्रक्त अभानिड व्र विट प्रचिन्स sea urchins they develop parthenogenetically into new organism even in honeybees we observed that the female honeybee when it produces the ovum that ovum can parthenogenetically develop into male honeybees or drones if in the female honeybee the ovum that is produced that undergoes fertilization it produces female honeybee like another fertilization nahi hota then it develops into male honeybees or drones so this we observe that in animal kingdom a certain different type of mechanism operates which is parthenogenesis so we have discussed a very interesting concept stay tuned for my further videos that's all from the painism